हेलो फ्रेंज वेलकम तो माई चानल सीटुई कॉंपिटिशन इडियों के साइट से क्यूंकि आप सभी जानते हैं कि हम आजादी कामृत महासब सलीप्रेट कर रहे हैं तो वोवर्मेंट के अलग अलग जो बॉडिज और और अर्गनाइजेशन से वो सभी अपने तरीके से आजादी कामृत महासब मना रही है तो इसी ओकेशन पर बहुत सारे कॉंटेस्ट और प्रोग्राम्स भी चलाए जा रहे हैं फ्रेंज भी बहुत सारे प्रोग्राम्स और कॉंटेस्स के बारे मैंने चानकार दी है उसको आप देख सकते हैं और वीडियो अवलेबल है हमारी चानल पर उसको भी आप जा करके देख सकते हैं बहुत तरीके काम्पेटिशन से ऑर्गनाइज किये जा चुके हैं और अभी भी चल रहे हैं तो आप चाहे तो उत में भी Study और यहां पर आज हम दिस्कस करेंगे Tibetan기를 उर्च कोंप Edition के बारें दोrites open citizens यहांप औरcken अपनेश की जयान है इसमें आप opportunities कर सकते हैं साथमें तोसमें यहां प्र फेडिर यहांपर पूरी दिटेयेस यहां पर हम दिस्कस करेंगे आप पूरा वीडियो देख लेए फ्रेंस ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और जो डाइम लाइन में फ्रेंस वह बहुत ही कम लिविटेड टाइम के लिए है तो उसमें जल से जल से आप पाटिस्पेट कर ले ताकि आप इसको मिस्स ना करें क्योंकि कॉंटेस्ट जो होते हैं फ्रेंस वह बहुत ही लिमिटेड टाइम के लिए होते हैं तो हमारी चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले और बेल अकन को भी प्रेस कर ले ताकि आप कभी भी लेट ना हो किसी भी अपडेट को तो चलिए फ्रेंस वीडिय इंडिया यह दोनों ही क्विस कॉंटेस्ट जिसमें आप पार्टिस्पेट कर सकते हैं यह दोनों क्विस कॉंटेस्ट सेंटर फॉर डेवलप्मेंट अफ एडवांस कॉंप्यूटिंग हाइदराबाद के साइट से और्गनाइज की चार रही है साथ में इसमें माइटी डि पार्टिस्पेट कर सकते हैं इसके लिए आपको कहीं भी रगेरा करने के कोई ज़रोत नहीं है बलकि आपको बस यहां पर आना है और कुछ डिटेल्स से फ्रेंस जो क्यों फिल करने है और उसके बाद आपको जो क्विस जो स्टार्ट हो जाएगा विस कंप्लीट करने के ब इमेल आईडी के टेग्री सेलेक्ट करने है कि प्रोफेशनल है रिसर्चर है स्टुडेंट है टीचर है हो मेकर है जो भी आपकी के टेग्री है वो यहां पर सेलेक्ट कर ले फ्रेंस उसके बाद अपनी जेंडर सेलेक्ट करें एज ग्रूप सेलेक्ट करें सेलेक्ट करें औ तो जिस भी कृष्ट में आप जाएंगे फ्रेंस उसके रिलेक्टेड यहाँ पे कोशन्स पूछे जाएंगे और इसको जब क्लाशली अब जब समिट कर लेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर आपकी जो स्कोर है वो बता दी जाएगी कि कितना कोशन्स आपने आंसर किया है कितना गलत आंसर किया है वो सभी आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा और एक जो डिज़िटल सर्टिफिकेट है वह अहाँ पर आपको दी जाएगी जिसको हप डाउन्वोड कर सकते है यह सर्टिफिकेट आपको गवर्मेंट ओफ इंडिया के साइट से दी जाएगे इसका अब शेयर कर सकते हैं अब नेक्स जो फ्रेंज दो कॉंपटिशन है वो है यह फोस्टर मेंकिंग कॉंपटिशन एंड इलोक्यूशन या स्पीश कॉंपटिशन इन दोनों ही कॉंटेस में आप पार्टिसिपेट करके कैश प्राइज और सर्टिपिकेट जीच सकते हैं यहां पर आप कैश प्राइज भी जीच सकते हैं तो फ्रेंज यहां पर सबसे पहले हम लोग इलोक्यूशन कॉंपटिशन के बाड़े में देखते हैं इसका जो थी में फ्रेंज वो है इंडिया अलाइंड ऑफ अपोशनोटीज इसके लिए फ्रेंज दो के टेग्री जाएंगे अब वर्ट के बात करें फ्रेंज तो तीन यहां पर प्राइजस है फ्रस्ट रूपीस फाइब थाजन का कैश प्राइज या फिर इसी अवांट के आपको गिफ आर्टिकल दी जाएगी साथ में इतने में पाटिस्पेंस सभी को यहां पर इस सर्टिफिकेट 2021 है और जो डिजर्स अनॉंस होंगे फ्रेंज वो 30 सेप्टेंबर 2021 को कर दिये जाएंगे अब देखते हैं फ्रेंज कीस में आप कैसे पाट्सपेट कर सकते हैं तो इसके लिए फ्रेंज आपको जो अपनी स्पीच है उसको रिकॉर्डिंग करके आपको सेंड करनी होगी एक यहाँ पर आपको फॉलो करने होंगे तो जो आपको स्पीच है फ्रेंज वो टू मिनट्स की होनी चाहिए टू मिनट्स से जाधा की नहीं होनी चाहिए लैंग्वेज की बात करें तो इंग्लिस हिंदी या तेलोगो इन तीनों में से किसी भी लैंग्वेज में आप इसको तैयार कर सकते हैं इंट्री को और एक इंडिविज्वर इसमें एक ही इंट्री दे सकते हैं और आपकी जो इलोक्यूशन की जो कंटेंट एफ्रेंस वो आपकी खुद की होनी चाहिए कहीं से कॉपिड नहीं होनी चाहिए इंट्री के साथ प्रेंस आपको कुछेंस भी देन में जाए नहीं और यह से सब्सक्राइब ऑड़े सब्सक्राइब फॉष्टेर्टकी लाइब इक्वल अवांड में gift articles होंगे साथ में जो सभी इस participants है सभी को यहाँ पर इस certificate दी जाएगी last date इसमें भी 25th September तिल 5 p.m. और results वो 30 September 2021 को ही announce किये जाएंगे इसका भी mood of submission बिलकुल से में WhatsApp नमबर है उसी पर आपको send करना है e-poster के लिए friends कुछ guidelines है वो आपको follow करने है like friends इसको आपको digitally design करना है क्योंकि e-poster making competition है तो जो आपकी digital paper है उसकी size A3 या A4 होनी चाहिए file format JPEG या PNG हो सकती है पोस्टर में अगर आप कुछ लेखना चाहते है तो उसकी language English या Hindi इसे आपको लिखनी है एक जो participant है वो इसमें एक पोस्टर समिट कर सकते है और आपकी खुद की original creativity होनी चाहिए इसके अलबा friends कोई भी personal information like name, address यह सभी आपके पोस्टर में written नहीं होनी चाहिए तो friends आपको अपने इंक्री के साथ कुछ details देनी है like अपना name बताना है date of work, parent name, email, id, telephone, number, address of the school, college, university यह सभी चीज़े आपको देनी है तो friends यह पूरे guidelines थे in competitions में participate करने के लिए quiz competition, e-poster making competition and e-locution competition इन तिनों में आप participate कर सकते हैं friends वीडियो पसंद आया होते हैं इसे like और share करना बिल्कुल भी ना भूले हमारे चानल को ऐसी support करते रहे सब्सक्राइब कर ले ताकि हम जल से जब लबना 1,000,000 सब्सक्राइबर का target कम्प्लीट कर पाएं और ऐसी updates पाने के लिए friends आप हमसे जुरे रहे आप हमें follow कर सकते हैं Facebook, Instagram पर और Telegram पर भी Thank you so much friends and take care